बड़ी सफलता हांत लगी है द्रेशल अब कारी बिभा गुप्त सूचना के धार पर ट्योपी के समिफ वाहन चांच कर रही थी इस तो रान जिस ट्रक के बारे में ने सूचना मिली थी उस ट्रक को रोका गया चालक ने आगे बढ़ा कर ट्रक को रोका और फरार हो गया वहीं वीदे से स्राब को जब्त कर लिया गया है उन्होंने काया कि अनमान लगाए चुड़ाए कि होली में खपाने के लिए स्राब को लिजवाय चाह रहा था हलांकि सौहईक से पूछ ताच की जा रही है उन्होंने काया कि होली तक लगा तर मुख्थिमारों पर अब कारिवी सगनवान चेकिंग अभ्यान चुलाएगा बिन्पी न्यूज के लिए भागलपूर से आसिस कुमान के एपोर्ट सब्सक्राइब कर दो ने अपने दो सिपाईयों को बाइक से आगे बेजा था तो टीओपी के पास जिस गारी के अभूग रहे थे सुचना थी उसको रोकने का वलोग इसारा किया तो गारी जो है टीओपी से आगे बढ़ा करके रोक करके ड्राइबर उतरके भाग गया जब तक अब लोग पीछे से वहां पहुंचे तो गारी का जो सहायक था भागने का परियाद कर दो से हम लोग ने रोक लिया गारी पर फिर गारी को सर्च किया गया तो गारी में एक गुप चेंबर बना हुआ था उस गुप चेंबर में लगवग 170 पेटी बिभिन बनांडों का स्राव ले जाया जा रहा था उसमें मैकडोवेल नमबर वन रॉयल चैलेंज रॉयल स्टैक औ बाहर से कुछ पता नहीं चल ला था जब उसकी पूरी अच्छी से सगन तलासी ली गई तो उसमें चेंबर में यह सराथ हो गया है जो साहक उसका पकड़ा गया है उससे ड्रावर के बारे में जानकारी ली गई है इसके बाद जो है अग्रतर कारवाई के लिए उसको जेल पर जा रहा है जिस तरह से लहार है और शुक्र गारी के लिए अभी तरह करने का पूरियास किया रहा हो हो नज्देक हम लोग चौविस घंटे हम लोग चौविस घंटे अभी जो है जो ही यह मुख्षी सरक है जहां से संभावना हो सकती है चाहे वो सनौला से आने वजी रास्ते हो या जगदिसपूर रास्ता हो या अमरपूर रास्ता हो इस पर हम लोग बारी बारी से अध्नी सबकार कृए लिजी में एक टने वीजिसएगर रास्ते है थी याड़ यदिन है Arir सामी से बारी से